नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका SSC learning point by Singh sir. आज हम करेंगे 17 जनवरी की शिफ्ट फोर का पेपर। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। ये देखो, सबसे पहला सवाल सबसे कठिन सवाल, क्योंकि इसको इत्मीनान से नहीं करोगे ना तो गलत होने के चांस बहुत रहते हैं। चार तिया बारह हो गया, तीन दूनी छः हो गया, यहाँ पर छः चार दस हो गया, दस छः सोलह, यानी कि ये पूरा ब्रैकेट हमने सॉल्व कर लिया, कितना आ गया, सिक्सटीन आ गया। यहाँ से करेंगे तीन तरका नौ हो गया, तीन एकम तीन एक चार बटे तीन होगा, तीन से तीन कैंसिल, ये प्लस में फोर आ गया। यहाँ से करेंगे तीन एकम तीन और दो पाँच बटे तीन आ गया, ठीक है। सोलह चार बीस, बीस तिया साठ, साठ प्लस का पाँच बटे तीन हो गया, यानी कि पैंसठ बटे तीन आंसर। अगला सवाल, एक वृत्ताकार ट्रैक के परतः एक दौड़ में एक एथलीट पहले राउंड में दस मीटर प्रति सेकंड की चाल से, दूसरे में इतने मीटर प्रति सेकंड की चाल से और तीसरे राउंड में इतने मीटर प्रति सेकंड की चाल से दौड़ता है। दौड़ में उसकी औसत चाल ज्ञात करें। औसत चाल का देखो हमें फार्मूला पता है, एवरेज स्पीड का टोटल डिस्टेंस बटे टोटल टाइम। अब टोटल डिस्टेंस वो मान लो जो 10, 20 और 30 से कट जाए, हमने मान ली 60, तो तीन लोगों के लिए 60 60 हो गई, यानी कि टोटल डिस्टेंस ये हो गई। अब यहाँ से देखो अगर इसमें टाइम निकालते, क्योंकि टोटल टाइम चाहिए, तो 60 में भाग करते 10 का 10 छक्के 60 हो गया। फार्मूला पता है ना, एस बराबर डी अपॉन टी होता है। टाइम निकालने के लिए क्या कर देंगे, डी अपॉन एस करेंगे, तो वही कर रहे हैं। डिस्टेंस 60 मान ली, यहाँ से करेंगे तो बीस तिया साठ हो गया, यहाँ से करेंगे तीस दूनी साठ, यानी कि एक सौ अस्सी बटे छः तीन नौ दो ग्यारह हो गया। यहाँ से करेंगे ग्यारह एकम ग्यारह, बचा कितना सात बचा, ग्यारह छक्का छियासठ बटा छियासठ कर दिया, बचा चार, फिर ग्यारह तिया तैतीस, तो आंसर आ गया। अगला सवाल करते हैं, एक एसी का अंकित मूल्य इतने रुपए है, दुकानदार इस पर 11% की ऑफ सीजन छूट प्रदान करता है, एसी का विक्रय मूल्य क्या होगा? यानी कि three six eight double zero ग्यारह परसेंट की छूट प्रदान करता है। ग्यारह परसेंट का मतलब क्या हो गया, या तो 89 निकाल लो, 89 निकालना आपके लिए अगर टफ हो रहा हो तो यहाँ से ग्यारह ही परसेंट निकाल लो, ग्यारह परसेंट निकाल के एकदम माइनस करो, क्योंकि 89 बड़ा हो जाएगा। या तो फिर यहाँ से जितना निकालना ये हटा देंगे, या तो 90 माइनस का वन कर लो, इस तरीके से निकाल लो, जैसे जैसे जिसको सुविधा लगे उस तरीके से कर लो। तो देखो इसको निकालते हैं, जीरो किया, अब यहाँ से करेंगे, देखो ये तो कैंसिल हो चुके, एक जीरो इसका आया 90 वाले का, तो नौ अट्ठे बहत्तर की दो हासिल लगा सात, नौ छक्का चौवन, चौवन और सात कितना हो गया, चौवन और सात पाँच हो गया। इसका अगर करते माइनस में तो लास्ट में क्या आता, अड़सठ आता, दस से आठ गया दो गया, ग्यारह से छह गया पाँच हो गया, हमें पाँच दो चाहिए लास्ट में, ठीक है। यूनिट डिजिट तो हमने देख लिया था दो आ रहा, लेकिन एक नंबर और पकड़ना था, तो इस तरीके से कर सकते हो। बाकी छत्तीस आठ सौ का ग्यारह परसेंट निकाल के छत्तीस आठ सौ से घटाएंगे तब आ जाएगा। अगला सवाल करते हैं, अर्धवार्षिक रूप से दे दो परसेंट वार्षिक डोमिनल रेट के अनुरूप प्रभावी वार्षिक दर ज्ञात कीजिए। देखो दो परसेंट यहाँ पर आया, अर्धवार्षिक करा तो एक परसेंट। अब अर्धवार्षिक में कितना, देखो दो एक साल में एक, एक मतलब अर्धवार्षिक में दो रेटें बनेंगी, यानी कि बारह महीने में छः छः की दो स्लैब बनेंगी, तो इसका निकाल देते हैं। हमने दो साल का अधिक तुम्हें बताया था ना फार्मूला, ए प्लस का बी plus A B upon hundred लिखते हैं। तो यहाँ पर वन प्लस का वन प्लस का one into one upon hundred, तो यहाँ पर टू हो जाएगा, प्लस का पॉइंट जीरो वन हो जाएगा, यानी कि two point zero one percent answer. अगला सवाल, भिन्नों का सही अवरोही क्रम लिखना है। तो इसका मतलब हमें बड़े से छोटे की तरफ जाना है, यानी कि पहले बड़ा होगा, फिर उससे छोटा होगा, फिर उससे छोटा होगा, फिर उससे छोटा होगा। तो यही चीज हमें चेक करनी है। तो यहाँ से देखो, इसमें सब में सबको 80 बना लो नीचे, इसको 80 बनाएंगे तो ऊपर हो जाएगा, इसमें अगर 5 का गुणा करेंगे तो इसमें भी 5 का गुणा होगा, इसमें 80 तो है ही, इसमें 40 दूनी 80, इसमें 2 का गुणा। तो यहाँ से देखो सत्तर बटे अस्सी, तेरह पंजे पैंसठ बटे अस्सी, तिरसठ बटे अस्सी और इकतीस दो एकम दो बासठ बटे अस्सी। समझ गए होगे बात को, ऐसा क्यों किया। अब आपको बताना कठिन हो रहा है कौन सा बड़ा कौन सा छोटा कैसा लिखा जाएगा, बताओ कोई दिक्कत हो रही तो बताओ भाई, आपके आंखों के सामने रखा हुआ है, सेम नंबर से नीचे डिवाइड हो रहा है, उससे कोई फर्क नहीं पड़ना, ठीक है। अगला सवाल करते हैं। एक कार को रिया 12 दिनों में, रीता 18 दिनों में और गीता 24 दिनों में करती है। रीता और गीता ने 6 दिनों तक साथ मिलकर काम किया, फिर गीता की जगह रिया ने ले ली, ठीक है। रीता और गीता ने मिलकर काम किया, तो देखो रिया, रीता जी, ठीक है, और गीता जी, इन्होंने 12 दिन लिया, इन्होंने 18, इन्होंने 24। एलसीएम 72, 6 एफिशिएंसी, 4 और इनकी 3। शुरू किया किसने, रीता जी ने और गीता जी ने, ठीक है। एफिशिएंसी ले लेंगे इनकी 4 प्लस का 3, यानी कि 4 3 7। कै दिन किया, 6 दिन, 7 छक्का 42 काम कर दिया, बचा कितना है, 30 काम बचा है। अब क्या किया गया भैया, गीता की जगह रिया ने ले ली, यानी कि गीता की जगह इनकी जगह अब रिया जी आ गई, यानी कि 6 4 10, 10 की एफिशिएंसी से करेंगे तो 3 दिन में ये निपटा देंगे। कार को कुल मिलाकर कितने दिन लगे, 6 दिन यहाँ लगे, 3 दिन यहाँ लगे, टोटल 9 दिन। अगला सवाल, 6 सेंटीमीटर भुजा वाले समबाहु त्रिभुज के कोनों को काटकर एक समषटभुज बनाया जाता है, इस समषटभुज के क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। देखो सिंपल सी बात है, ये बना, ठीक है, इसको यहाँ से काटा गया, इसको यहाँ से काटा गया, इसको यहाँ से, तो इसकी भुजा 6 थी। अगर समषटभुज बनानी तो 2 2 4 2 6 ऐसे बनेगा, यानी कि ये सभी भुजाएं कितनी होंगी, क्योंकि ये एंगल अगर 60 है तो ये भी 60 ही 60 होगा, क्योंकि समबाहु त्रिभुज में सब बराबर होगा। तो ये दो, ये दो, ये दो, ये दो, ये दो। हमने बताया था समबाहु त्रिभुज में अगर भुजा 2 हो तो एरिया रूट थ्री होता है, रूट थ्री होगा, लेकिन षटभुज है तो 6 का गुणा कर दो आंसर, ठीक है। बाकी अगर फार्मूला करते तो six into root three by four A square, A कितनी होगी षटभुज की, 2। अगला सवाल करते हैं, रमेश ने कुछ पैसे उधार लिए और पहले वर्ष के अंत में इतने और दूसरे वर्ष के अंत में इतने के भुगतान द्वारा उसे चुकता करने के लिए सहमत हो गया। यदि चक्रवृद्धि ब्याज की दर 10% वार्षिक है तो रमेश द्वारा उधार ली गई राशि क्या है। अब यहाँ से देखो, राशि मान ली हमने कि x होती, समझना, तो 10% लगा ना, 10% तो हमारे पास अमाउंट टोटल इतना हो जाता, उसमें से पहले वर्ष इतने दे दिए उसने, फिर क्या किया, फिर उसने इस पर जो बचा होगा उस पर फिर से ब्याज लगा होगा, कितना, एक सौ दस बटे सौ। फिर कितने दे दिए उसने, सब खत्म कर दिया, पैंसठ चौंतीस, यानी कि ये जीरो से जीरो चला गया। यहाँ से करेंगे ग्यारह पन्ना पचपन, दस बच गया, यानी कि दस बच गया, ग्यारह नहीं में निन्यानवे, चार बच गया, ग्यारह चौक चौवालीस हो गया। यानी कि हम लिख सकते हैं ग्यारह बटे दस बराबर five nine four zero plus का फोर फाइव सिक्स फाइव, ठीक है। तो पाँच छः चार दस की जीरो हासिल लगा एक हो गया, दस दस पाँच पंद्रह पाँच हासिल लगा एक हो गया, छः चार दस हो गया। यहाँ से लिख सकते हैं एक्स इंटू ग्यारह बटे दस बराबर, यहाँ से करेंगे ग्यारह नहीं में निन्यानवे, छः बच गया, ग्यारह पन्ना पचपन हो गया, ग्यारह पन्ना पचपन हो गया, तो एक्स बराबर आ गया नाइन फाइव फाइव, ठीक है। अब घबरा मत जाना एक्स देख के, देखो ऐसा कुछ भी नहीं है सवाल में, कैलकुलेशन बेस है, जितनी जल्दी कैलकुलेशन कर लोगे उतना अच्छा है, ठीक है। अगला सवाल करते हैं। चालीस वस्तुओं का विक्रय मूल्य साठ वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर है। तो देखो उसने साठ की चीजों के पैसे चालीस से ही कमा लिए, यानी कि बीस अपने पास बचा ली, यानी कि दी कितनी, चालीस अपने पास से गुणा कर दो सौ, बीस दूनी चालीस, पचास परसेंट आंसर। अगर नहीं समझ में आता तो देखो चालीस वस्तुओं का एसपी बराबर साठ वस्तुओं के सीपी, यानी कि एसपी अपॉन सीपी तीन बटे दो हो गया। कितना प्रॉफिट लिया, एक का, किससे, दो से गुणा सौ कर दो, पचास परसेंट आंसर। अगला सवाल, एबीसी एक कार्य को इतने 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 दिनों में कर सकते हैं। उन्होंने एक साथ काम शुरू किया, लेकिन ए ने काम पूरा होने से दस दिन पहले छोड़ दिया, जबकि बी ने काम पूरा होने से बारह दिन पहले छोड़ दिया। कुल कार्य को पूरा करने में लगने वाले दिनों की संख्या लगभग क्या है? तो देखो बी और ए दोनों पहले जा रहे हैं ना, इनको मजा चखाते हैं, इनसे कहेंगे आओ अभी ज्यादा का जा कहाँ रहे हो भाई। तो यहाँ से देखो इसको लिख सकते हैं क्या, सात अट्ठे छप्पन, इसको लिख सकते हैं सात नेम तिरसठ, इसको सात छक्का बयालीस, यानी कि एलसीएम में सात तो आना ही आना है। अब यहाँ से देखो आठ और छः और नौ, यानी कि इन दोनों के, इन तीनों के एलसीएम में क्या होगा, बहत्तर आ जाएगा ना, क्योंकि बारह छंग बहत्तर, आठ ने बहत्तर, हाँ ठीक है सेवेंटी टू हो गया। तो यहाँ से देखो सात से सात कट जाएगा, इसकी इफिशियंसी बारह हो गई, इसकी नौ हो गई और इसकी आठ हो गई, ठीक है, कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं है। अब जा कौन रहा था भैया, दस दिन पहले, बारह दिन पहले, बारह दिन पहले बी जा रहा था, इनसे आओ और काम करो आके, और दस दिन पहले कौन जा रहा था, ए जा रहा था, आ जाओ भाई तुम भी और काम करो। पहले यहाँ से देखो टोटल काम सात दूनी चौदह, सत्तू सत्तू उनचास और एक पचास, कितना हो गया। यहाँ से देखो बारह ने में एक सौ आठ और एक सौ बीस, तो ये आठ हो गया, दो हो गया, दो सौ अट्ठाईस। अब इनको बोलो तुम इधर आ जाओ, तुमसे पूरे दिन काम करवाएंगे। आठ चार बारह दो, हासिल लगा एक तीन हो गया, पाँच दो सात हो गया, तो सात सौ बत्तीस में अब सब काम करेंगे, बारह और नौ इक्कीस, इक्कीस और आठ कितना हो गया, इक्कीस और आठ उनतीस हो गया। अब उनतीस से हमें भाग करना सेवन थ्री टू में, उनतीस का टेबल तो मुझे याद नहीं, इसलिए हम इस तरीके से करेंगे। अब यहाँ से देखो उनतीस दूनी अट्ठावन, दो ही बार जाएगा, बिल्कुल दो बार जाएगा, एक ऑप्शन कट चुका है आपका। तो यहाँ से करेंगे दो में अठारह, दो दूनी चार एक पाँच, तेरह से आठ गया तो पाँच बचा, और यहाँ छः से पाँच गया एक बचा, फिर उतारा लिया दो का। अब देखो यहाँ से पांच बार, चार बार, नौ बार, सबसे पहले सबसे बड़ा चेक करते तो नौ दूनी अठारह, पंद्रह से ज़्यादा कैंसिल। फिर यहाँ से करेंगे पाँच दूनी दस, यानी कि पांच बार जा सकता है, क्योंकि पाँच ने पैंतालीस, पाँच दूनी दस और चार चौदह, आंसर आ गया। अगला सवाल करते हैं। तीन धावक अमन, रमेश और नरेश एक दौड़ लगाते हैं। कौन कौन है? अमन है, रमेश है और कौन है? नरेश। ठीक है, तो कह रहा था जिसमें अमन रमेश से 48 मीटर आगे रहकर और नरेश से 68 मीटर आगे रहकर दौड़ पूरी करता है। अमन है ना, वो एक्स चलता है, रमेश से 48 मीटर आगे रहता है और नरेश से 68 मीटर आगे रहता है। इसी लंबाई की एक अन्य दौड़ में रमेश नरेश से 25 मीटर आगे रहकर, अब दूसरा एक रेशियो बन रहा है, क्या बन रहा है? रमेश नरेश से 25 मीटर आगे रहकर। तो रमेश अगर एक्स जा रहा है तो ये 25 मीटर आगे हो जाएगा इससे, यानी कि हम लिख सकते हैं x upon forty eight upon x बराबर x माइनस का सिक्सटी एट अपॉन एक्स माइनस का ट्वेंटी फाइव। ठीक है, अगर ये चीज़ नहीं समझ में आ रही है तो ऐसे भी लिख सकते हो भाई, इसका रेशियो हमने बनाया इसके साथ x माइनस सिक्सटी एट और इसका हो गया x अपॉन एक्स माइनस का ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ से क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेते हैं, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस का पच्चीस एक्स हो गया, और फिर माइनस का देखो पच्चीस का इसमें एक्स का सब में गुणा कर चुके, अब अड़तालीस का कर देंगे, माइनस का अड़तालीस एक्स हो गया, माइनस करेंगे माइनस माइनस प्लस पच्चीस अट्ठे दो सौ हो गया, हासिल लगा बीस पच्चीस चौकू सौ तो एक सौ बीस हो जाएगा, यानी कि बारह सौ आ गया। अब इसका गुणा इसमें करेंगे, यानी कि इसके पूरे के बराबर हम लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर माइनस का अड़सठ एक्स हो गया, ये कैंसिल आउट हो गया इससे, बिल्कुल हो जाएगा। अब यहाँ से देखो इधर आ जाएगा क्या अड़सठ एक्स प्लस का अड़तालीस एक्स और प्लस का पच्चीस एक्स हो गया। यहाँ पर देखो इसके बराबर क्या हो गया, बारह सौ हो गया केवल। यहाँ से देखो इनका डिफरेंस करेंगे जीरो हो गया, चार से छः से चार गया दो, वो भी माइनस का आया, बराबर प्लस का पच्चीस एक्स हो गया, बराबर कितना हो गया बारह सौ, यानी कि इधर लिख सकते हैं पाँच एक्स बराबर बारह सौ। अब यहाँ से करेंगे तो पाँच दूनी दस, पाँच चौकू बीस हो गया, यानी कि दो सौ चालीस। तो कह रहा है प्रत्येक धावर पूरी दूरी को स्थिर चाल से तय करता है, दौड़ की लंबाई ज्ञात कीजिए। तो हमारा बिल्कुल आंसर आ चुका था, क्योंकि देखो कह रहा था अमन रमेश से 48 मीटर आगे रहकर, अब 48 मीटर आगे रहकर यानी कि ये अगर 48 मीटर आगे रहा तो ये 48 मीटर पीछे रहकर दौड़ पूरी कर रहा है। इसको हमने स्टेबल कर लिया था, जिसके हमें पता हो गया हम इसको स्टेबल करके हमने इनको हिला लिया, इनको 48 मीटर अधिक दौड़ा दिया, इनको अड़सठ मीटर अधिक दौड़ा दिया, तो इसमें कोई डाउट नहीं। अगला सवाल करते हैं, x माइनस वाई का इतना परसेंट, x प्लस वाई का इतना परसेंट, वाई एक्स का कितना परसेंट। देखो परसेंटेज से परसेंटेज चला गया, यानी कि पचासी बटे पच्चीस बराबर x प्लस वाई अपॉन एक्स माइनस वाई हो गया। यहाँ से करेंगे ये सत्रह हो गया, यहाँ से करेंगे ये पाँच हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं। यानी कि सत्रह पाँच बाईस हो गया, सत्रह से पाँच चला गया बारह हो गया, बराबर हो गया एक्स अपॉन वाई, यानी कि दो एकम दो, दो एकम दो, दो छक्के बारह हो गया। कह रहा था बाई एक्स से कितना प्रतिशत है, तो देखो बाई मतलब छः, एक्स से कितना परसेंट है, एक्स परसेंट है, ठीक है। तो यहाँ से छः सौ बटे ग्यारह हो गया, ग्यारह पन्ना पचपन, पाँच बचा, ग्यारह चौक चवालीस, छः बटे ग्यारह आंसर हो गया। कंपोनेंट और डिविडेंडो का रूल कहता है A upon B C upon D, यानी कि एक बार जोड़ेंगे फिर एक बार नीचे घटा देंगे, एक बार जोड़ेंगे एक बार घटा देंगे, यानी कि इससे हम इस पर भी जा सकते हैं और इससे इस पर भी आ सकते हैं। अगला सवाल, एक व्यक्ति एक पैकेट को वास्तविक माप से 10% कम वजन का उपयोग करके क्रय मूल्य पर बेचता है तो उसका लाभ परसेंटेज क्या होगा। देखो 10% कम वजन करके, यानी कि पैसे तो 1000 ग्राम के ले रहा और चीज कितनी दे रहा 900 ग्राम, यानी कि कितने का फायदा ले रहा एक का, किससे 9 से गुणा कर दो 100, आंसर आ गया ग्यारह से एक बटे नौ परसेंट। अगला सवाल, किसी संख्या से बयालीस से भाग देने पर हमें भागफल के रूप में 120 और शेषफल के रूप में 0 प्राप्त होता है, ठीक है। उसी संख्या को 41 से भाग देने पर शेषफल क्या होगा, यानी कि संख्या तो पहले हो गई ये, ठीक है, यानी कि जीरो हो गया, बारह दूनी चौबीस हो गया, बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस और दो कितना हो गया पचास। हमें इकतालीस से भाग करना है, यानी इकतालीस एकम इकतालीस किया तो बचा कितना है नौ बचा है, फिर इकतालीस दो बार चला जाएगा, ठीक है। देखो ऐसे कर लो तो आसानी से निकल आएगा। इकतालीस एकम इकतालीस, यहाँ बचा नौ, फिर दो बार चला जाएगा, दो एकम दो, दो चौक आठ, चार से दो गया दो, नौ से आठ गया एक, फिर उतारा लिया जीरो हो गया। फिर देखो चार तिया बारह, यानी कि ज्यादा हो जाएगा दो बार जाएगा, दो एकम दो, दो चौकू आठ, दस से दो गया आठ, ग्यारह से आठ गया तीन, आंसर। अगला सवाल, पंकज एक कुर्सी की बिक्री पर पहले ढाई सौ की नगद छूट और फिर आठ परसेंट पाँच परसेंट की दो क्रमिक छूट देता है। यदि कुर्सी का अंकित मूल्य इतना है तो दी गई छूट योजना के बाद ग्राहक के लिए कुर्सी कितने का। देखो पहले तो इसमें से ढाई सौ कम कर दो, यानी कि चार हजार की बची, फिर उसमें आठ परसेंट की छूट दी यानी कि बानवे परसेंट, फिर पाँच परसेंट की एक और छूट दे दी यानी कि पचानवे परसेंट। तो यहाँ से ये दो जीरो चले गए, एक जीरो इधर चला गया, फिर यहाँ से करेंगे दो दूनी चार हो गया, दो पंजे दस, इधर करेंगे तो उन्नीस हो गया, दो दूनी चार, चार ने छत्तीस, यूनिट डिजिट छः चाहिए आंसर, जीरो से तो मतलब ही नहीं रहा। अगला सवाल, 2000 मीटर की परिधि वाले एक वृत्ताकार स्टेडियम के परितः 8000 मीटर की एक दौड़ में सबसे तेज धावक रोहन और सबसे धीमा धावक सोहम एक ही बिंदु से दौड़ना शुरू करते हैं और दौड़ शुरू होने के बाद दसवें मिनट के अंत में आरंभिक बिंदु पर एक साथ पहली बार पहुंचते हैं। यदि रोहन सोहम की दुगनी चाल से दौड़ता है, यानी कि रोहन सोहम की दुगनी चाल से दौड़ता है, यानी कि अगर ये x है तो ये कितना हो गया 2x, तो रोहन को दौड़ समाप्त करने में कितना समय लगेगा? तो देखो वो दोनों एक ही बिंदु से चलना शुरू करते हैं। मान लो सर्किल की पदी परिधि दी गई थी 2000 मीटर, तो इसी दूरी को तो पहले देखेंगे हम। इस दूरी पर अगर दोनों एक ही दिशा में चल रहे हैं तो चालें क्या होंगी, घट जाएंगी। 2x से x जाएगा, x हो गया बराबर कितना हो गया 10वें मिनट में, यानी कि इसमें 60 का गुणा कर देंगे सेकंड हो गया, यानी कि x बराबर आ गया दो जीरो काट दो यहाँ से, और यहाँ से दो तीन छः हो गया, दो एकम दो हो गया, दस बटे तीन मीटर प्रति सेकंड आ गई चाल। समझ गए, यानी कि सोहम की चाल आ गई। यानी रोहन को दौड़ समाप्त करने में कितना समय लगेगा, तो इसकी स्पीड हमें पता लग गई कितनी हो जाएगी, दो गुणे दस बटे तीन आ गई। अब चाल मतलब कितनी दौड़ थी, आठ हजार मीटर थी, डिवाइड कर दो दो गुणे दस गुणे में तीन आ जाएगा, यानी कि जीरो से जीरो दो चौकू आठ हो गया। तो यहाँ से ये क्या आया 400 गुणे तीन, ये सेकंड में आया क्योंकि हमने मीटर और सेकंड निकाली, मैं ऑप्शन मिनट में दिया था, ये काट दो, तीन दूनी छः हो गया, दो दूनी चार, यानी कि 20 मिनट आंसर। दोनों सवालों को नोट कर लेना, जिससे पहले जो आया था आपका उसको भी और इसको भी, ठीक है। इस इस शिफ्ट में दो तीन सवाल आए हैं इस टाइप के, तो आप समझ लो ये शिफ्ट अपने आप में अच्छी हो जाती है। चलिए फिर अगला सवाल करते हैं। एक नया घन बनाने के लिए 5 सेंटीमीटर, 4 सेंटीमीटर, 3 सेंटीमीटर भुजा वाले तीन घनों को पिघलाया जाता है। उस नए घन के विकर्ण की लंबाई क्या होगी? देखो विकर्ण की लंबाई पहले तो आयतन ही निकाल लो, उसके बाद बराबर नया घन हो जाएगा, यानी कि 125, चौंसठ, सत्ताईस, पाँच चार नौ सात सोलह छः यहाँ से लगा एक, छः तीन नौ दो ग्यारह के यहाँ से लगा एक, यानी कि ये ए क्यूब हो गया। ये किसका क्यूब होता है, छः का, यानी कि ए बराबर आ गया। अब विकर्ण क्या होगा, रूट थ्री ए होगा, यानी कि सिक्स रूट थ्री आंसर। अगला सवाल, ए और बी की आयु का अनुपात इतना है, आठ वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात इतना हो जाएगा। देखो पाँच से कितना हो रहा है, कितना कम हुआ है दो, और आठ से कम हो रहा है चार, यानी कि हमें बराबर करना चाहिए क्योंकि आठ वर्ष बाद सेम ही तो होना चाहिए था डिफरेंस, नहीं हो रहा तो आठ और पाँच का तीन का डिफरेंस, चार तीन एक का, एक का इस रेशियो में गुणा करो, तीन का इसमें, यानी कि पाँच अनुपात आठ, तीन तरका नौ, तीन चौकू बारह। अब देखो पाँच चार नौ, आठ चार बारह, चार बराबर कितना हो गया आठ हो गया, यानी कि एक बराबर कितना हो गया दो हो गया। अब यहाँ से चाहिए क्या, इनकी वर्तमान आयु का योग कितना होगा। देखो आठ पाँच तेरह बराबर निकालना, तेरह दूनी छब्बीस। अगला सवाल, प्रथम सोलह प्राकृतिक संख्याओं का औसत क्या होगा? तो यहाँ से देखो एक से लेके सोलह तक चाहिए, सोलह एक सत्रह हो जाएगा, सत्रह बटे दो, दो अट्ठे सोलह, दो पंजे दस। पता है ना, अगर डिफरेंस बराबर हो नंबर में तो last number plus first number बटे दो कर दो आंसर। अगला सवाल करते हैं, एक चुनाव में एक प्रत्याशी जिसने सत्तर परसेंट मत प्राप्त किए, पाँच सौ मतों के बहुमत से चुन लिया गया, मतों की कुल संख्या यानी कि सौ था, एक को सत्तर मिले, एक को तीस, पाँच सौ मतों से वो जीता है यानी कि चालीस, चालीस बराबर दिया था पाँच सौ। हमें क्या चाहिए, मतों की कुल संख्या, यानी कि ये तो काट दो यहाँ से, ठीक है। फिर यहाँ से करेंगे तो पाँच सौ गुणे सौ बटे चार, तो ये हो गया पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, यानी कि बारह पचास। अगला सवाल करते हैं, चलिए फिर 17 जनवरी की शिफ्ट 4 आपकी कंप्लीट हो गई है और फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग पढ़ते रहिए। इसमें कुछ क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं, उनको नोट जरूर कर लेना। जय हिंद, जय भारत।